दोस्तों अगर आप एक न्यू क्रिएटर है और आपके यूट्यूब चैनल पे 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो गया, 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए और मान लिया जाए आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज भी हो गया। जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है उसके बाद आपका रेवेन्यू जनरेट होता है। तो ये वीडियो उन यूट्यूबर के लिए है जो खासकर न्यू यूट्यूबर है और जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है उसके बाद आपको adsense में जो डॉलर बनाए जाते हैं यानी कि ऐड होते हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आती है। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि इसरार भाई यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे लास्ट 28 डेज है और यहाँ पे 7.47 डॉलर है और ऐसे में अगर हम Google AdSense में जाते हैं तो दोस्तों यूट्यूबर यहाँ पे परेशान हो जाता है, उसके दिमाग में आता है कि शायद मेरा जो बैलेंस है वो यहाँ पे कट गया है या फिर ऐड नहीं हुआ है। तो मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा कि अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना और मेरे को comment करके ये जरूर बताना कि आप कहां से बिलोंग करते हो। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे डॉलर दिखा रहा है लास्ट 28 डेज में इतने और यहाँ पे दिखा रहा है इतने। क्या हमारा जो बैलेंस है वो यहाँ पे कट गया है? तो मैं आपको लेकर चलता हूँ एनालिटिक्स में। तो यहाँ पे एनालिटिक्स में जाएंगे दोस्तों और यहाँ पे जाने के बाद में आपको क्लिक करना है दोस्तों यहाँ पे, और यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे क्या लिखा है लास्ट 28 डेज, यानी कि ये लास्ट 28 डेज का अमाउंट है। अब मैं आपको डेट भी दिखा देता हूं। आज की जो डेट है वो आप देख सकते हो ये है 12 मार्च 2022। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि अगर यहाँ पे जो Google AdSense में पेमेंट गई है ये कब की होगी, क्या लास्ट 28 डेज की होगी या कब की होगी। तो मैं यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ और यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो पिछला महीना किसका था, फैब का महीना था। तो यहाँ पे फरवरी पे हम क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कितना डॉलर बना रहा है 3.79 और Google AdSense में कितना जा रहा है 3.79। ये 3.79 कब और कौन से मंथ का है तो यहाँ पे आपको पेमेंट में जाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, व्यू ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है और जैसे हम क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ अगर आपको देखने को मिलेगा एक फैब से लेके 28 फैब में कितना बैलेंस ऐड हुआ है 3.79। और यहाँ पे जो मार्च का महीना है मार्च 1 से लेके 11 तक ये ऐड नहीं हुआ है, ये आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है। इसका मतलब है Google AdSense में लास्ट 28 डेज का मतलब नहीं है, यहाँ पे सिर्फ मतलब है जब भी आपका पिछला महीना होगा, ये फरवरी का महीना है, तो 7 मार्च से लेके 11 मार्च तक पेमेंट ऐड होती है, यानी कि यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं कटा 7.39 और यहाँ पे ये 7.39 आ चुका है। तो यानी कि ये समझने का फर्क है, यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, कोई पैसा नहीं कटा है। और जो मार्च की इनकम बनेगी, मार्च की इनकम यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, और यह है मार्च, मार्च की कितनी बनी यहाँ पे अभी वो $4 बने हैं। अब ये $4 कब यहाँ पे आएंगे, ये अभी नहीं आएंगे, ये $4 अगले महीने आएंगे, यानी कि यहाँ पे ऐड होके जाएंगे 1 मार्च से लेके 31 मार्च को। और यहाँ पे जो अपडेट होता है वो हर महीने की नेक्स्ट की 7 तारीख से लेके 11 तारीख के बीच में होता है। उम्मीद करता हूं भाई ये डिफरेंस आपको समझ आया होगा। अगर वाकई में ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी, नए क्रिएटर को ये जरूर से फॉरवर्ड करना। यहाँ पे मिलता हूं आपको भाई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।